नमो बुद्धाय, मैं Abhinav गुलेचा स्वागत करता हूँ आपका। आज मैं एक akashic Wisdom सीरीज़ में एक और अ, वीडियो कर रहा हूँ। ये मैंने चार पाँच दिन पहले एक आकाशिक रीडिंग किया था एंड अ, वो मेरे मे बी आकाशिक रीडिंग्स जितने भी मैंने किए उसमें से मतलब one of the best, actually best तो नहीं बोलना चाहिए, बट इसमें कई प्रोफाउंड लर्निंग्स है जो सिर्फ आई थिंक उस पर्सन के लिए नहीं है जिनके लिए मैंने किया था। इसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम सबके लिए हैं। और यहाँ मैं इसका एक्चुअली टाइटल मैंने शायद आई डोंट नो, मैंने अभी टाइटल इसमें डाला नहीं है, बट karmic clearance, जो लोग पूरे लाइफ में काफ़ी suffering देखते हैं, जो का, उसको मतलब कार्मिक काफ़ी कुछ कर्म क्लियर कर रहे होते हैं वो इस लाइफ में, ठीक है। तो ऐसे ही एक पर्सन है, उनके बारे में ये रीडिंग थी। अब अगर आपके लाइफ में बहुत suffering आप देख रहे हो बचपन से, जैसे मैंने बचपन से एक suffering का बहुत फेस देखा, मेरे फादर जब एट इयर्स का था तब से उनका डेथ हो गया, तब से, तो ये आपको रेजोनेट हो सकती है, आपके लिए कुछ इस पे पॉइंटर्स होंगे, तो ये मैंने वीडियो आपके लिए बनाया है, ठीक है। और मेरे खुद के लिए भी है ये, बिकॉज इनकी जो रीडिंग थी वो मैं खुद से भी काफ़ी कुछ रेजोनेट कर पा रहा था इनकी रीडिंग में, जो मेन मेन जो पॉइंट्स इमर्ज हो रहे थे। तो देखो, मैं कुछ यहाँ पे मेन मेन, ये मैं रीडिंग में तो काफ़ी कुछ तो शेयर नहीं कर सकता, सिर्फ जो मेन मेन जो कॉमन पॉइंट्स है वही ले लेके आ सकता हूँ। तो थोड़ा सा, अ, वीडियो में बीच बीच में मैं थोड़ा सा देख के पढ़ के बोलूँगा तो ब्रेक हो सकते हैं, ठीक है। सो देखिए, यहाँ पे इन्होंने पहले मुझे जो बैकग्राउंड वगैरह शेयर किया वगैरह, तो जो गाइडेंस आ रही थी उसमें ये एक आ रहा था कि डेफिनेटली एक चीज़ बहुत क्लियर था कि ये एक, एक karmic clearance life है and it is to reach a state of divine capability to move to higher states. मतलब एक ऐसी लाइफ जिससे आप अपने कर्मों को क्लियर करके एक डिवाइन कैपेबिलिटीज आप अपने अंदर ऑब्टेन करो और आप एक हायर स्टेट पे रीच करो। एंड जो इमेज मुझे आ रही थी, इमेज आ रही थी जैसे ताकेशीज कैसल, अगर आपने वो ताकेशीज कैसल देखा हो, अ, जो जावेद जाफरी की आवाज़ में आता था ना, ताकेशीज कैसल करके सी, अ, सीरियल, अ, मैंने इनसे पूछा जो इन्होंने तो नहीं देखा हुआ था तो वो रिलेट नहीं कर पा रहे थे, बट आपका अगर रिलेट कर पाओगे तो उसमें कैसा रहता है ना कि आप एक तरफ आप खड़े हो और बीच में ऐसा कुछ रोलर चल रहा है, ठीक है, और दूसरी तरफ कुछ है, आपको यहाँ से यहाँ जाना है, एक उसकी उसको मतलब उस पर पैर रख के इधर जाना है और नीचे पानी है, तो अगर आपसे कुछ भी मिस हो गया तो आप सीधा पानी में गिरोगे, ठीक है, आप क्रॉस ओवर नहीं कर पाओगे। तो ये लाइफ टाइम एक तरफ karmic clearance है, बट इस आपको बहुत संभल के चलना है, बिकॉज अगर आप इस लाइफ टाइम को सही से कर लेते हो तो आप next level of spiritual growth में जाओगे। तो दैट वाज बीइंग कम, वो कम्युनिकेट हो रहा था उस वे से कि आपको बहुत सध के चलना है इस लाइफ टाइम में, कार-, कर्मों को भी क्लियर करना है acceptance के साथ, बट कोई गलत कर्म भी क्रिएट नहीं करने, ठीक है। तो वो एक वे से कम्युनिकेट हो रहा था। देन एक ये आ रहा था कि गेम की तरह लो, तो ये हम सबके लिए लेसन है। हम अगर karmic clearance आपकी लाइफ भी कार्मिक काफ़ी क्लियरेंस हो रहा है तो आप गेम की तरह लो, लाइफ को सीरियस मत लो।
Don't be don't be too serious will be our advice. That means ज़्यादा सीरियस मत हो जाओ लाइफ को, बिकॉज देखो गेम है, यहाँ कर्म आपने क्रिएट किए थे, इट्स लाइक वीडियो गेम है, वीडियो गेम में कुछ पॉइंट्स आपने कुछ गलत मूव्स किए, आपको कुछ पॉइंट्स लूज कर दिए, वैसे ही ये कर्म का खेल है, बस इसको विटनेस की तरह हमको साक्षी भाव की तरह देखते रहना है, ये कर्म क्लियर हो रहे हैं, ठीक है। जैसे ही अगर आपके अंदर ये कैपेबिलिटी आ जाती है ना, और वो मुझे भी काफ़ी साल लगे कि विटनेस, साक्षी भाव अपने अंदर लाने के लिए, इसलिए ओवर टाइम मैं मेरे लाइफ में विपश्यना, विपासना, ठीक है, वो एक निधि के रूप में आया और अब मैं वही प्रैक्टिस कर सक करता हूँ, इंग्लिश में जिसको बोलते हैं इनसाइट मेडिटेशन। उसमें बेसिकली आपको क्या करना है, सिर्फ ऑब्जर्व करते रहना है अपने अंदर जो भी अराइज हो रहा है। आप जब ऑब्जर्व करते रहोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये सारे स्टेट्स, माइंड के मेंटल स्टेट्स, बॉडी में सेंसेशन, ये सब इम्परमानेंट है, सब कुछ अराइज और फॉल हो रहा है, तो किसी चीज़ से अटैच नहीं होना लाइफ में, ठीक है। तो विपासना अगर आपको करना है तो मैंने एक और वीडियो बनाया है, विपासना ध्यान कैसे करें, उसमें भी वीडियो बनाया है। दस दिन के शिविर भी होते हैं। मैं जो प्रैक्टिस करता हूँ वो महासी सडाओ के ट्रेडिशन में प्रैक्टिस करता हूँ, बट एस एन गोयनका जी का भी दस दिन का शिविर रहता है, विपासना का शिविर दस दिन का फ्री ऑफ कॉस्ट वो शिविर रहते हैं। जाके एक बार करके आओ, एक दस ग्यारह दिन आप निकालो और एक बार करके आओ विपासना, ठीक है। उससे बेहतर अगर वो करा तो मतलब आपको लगेगा कि बाकी कुछ तो काफ़ी छोटे लेवल की चीज़ें हैं, मतलब एक बार विपासना में आ गए, ठीक है, तो मतलब वो तो मैं थोड़ा सा अपना एक पर्सपेक्टिव दे रहा हूँ इसमें। अच्छा, फिर आ रहा था ये एक माया जाल है, इसमें रहना है लेकिन फंसना नहीं है, ठीक है। माया जाल इल्यूजन है, इसमें हमको फंसना नहीं है। माया में रह के अवेयरनेस का दामन थाम के रखें, ये सिर्फ एक खेला है, ये भूल जाओगे तो डूब जाओगे। जो मेरे को ताकेशी's कैसल का आ रहा था कि एक गलत मूव और आप पानी के अंदर, मतलब you are out of the competition, ठीक है। तो बेसिकली हमको क्या, क्या करना है, माया में रह के अवेयरनेस में रहना है, माया में भी रहना है, इस दुनिया में भी जो अपने है, ठीक है, बच्चों को स्कूल छोड़ के आओ, खाना बनाओ, काम करो, ठीक है, सारा सब काम करो, बट अवेयरनेस के साथ, अवेयरनेस का दामन थामे रखो। वो अगर कहीं मिस हो गया तो आप फिर डूब जाओगे। डूब जाओगे मीन्स आप यू विल गो इनटू ये जो स्टेट्स हैं अपने नेगेटिव मेंटल स्टेट्स वगैरह में हम फंस जाएंगे। स्पोर्टी रहो, स्पोर्टी, स्पोर्टी मतलब स्पोर्ट्समैनशिप। जीत हार तो चलती रहती है ना, एक स्पोर्ट्समैन थोड़ी अगर हार गया तो पूरा डिप्रेशन में चले जाएगा, नहीं, जीत हार सब चालू रहती है। स्पोर्टी रहोगे तो टाइम निकल जाएगा। अच्छा, एक चीज़ मैं क्लियर करता हूँ, ये किसी, ये उस पर्सन की रीडिंग है जिसमें से हम सिर्फ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स निकाल रहे हैं जो हम सबके लाइफ में, कई चीज़ें जो इनकी लाइफ में पर्सनली एप्लीकेबल है वो तो मैं निक-, इसमें शेयर ही नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। हम सिर्फ ऊपर ऊपर से एक देख रहे हैं कि कौन सी चीज़ें हम अपने लाइफ में ले सकते हैं, कुछ पॉइंटर्स।
देन यहाँ पे एक एग्जाम्पल बहुत आ रहा आ रहा था कि मतलब मास्टर्स एक एनालॉजी ये दे रहे थे कि माइंड में ना ये जो नेगेटिव चीज़ों को जगह नहीं दो, ये भी एक देखो स्किल है, माइंड में जगह नहीं देना। वरना हम क्या करते हैं ना, हम अनस्किलफुल हैं। बुद्ध ने एक्चुअली हम यही सिखाया है हमको कि how to be skillful mind. Buddha was a mind scientist, ठीक है। तो बुद्ध ने यही बोला है कि आपके माइंड को किस तरह से, या तो उन थॉट्स को हटाओ, वैनिश करो, या रिप्लेस करो थॉट्स को। माइंड को आपने मास्टर करना सीखना होगा, ठीक है। इस दुनिया में रह के खुश रहना है तो माइंड को मास्टरी आपको करनी पड़ेगी। तो इसमें एक चीज़ यही आ रही थी कि ये बाहर रहने दो, जो कचरा है ना, हेट, ब्लेम, रिजेंटमेंट, ये सारी चीज़ों को बाहर रहने दो। कचरा घर पे लेते हो क्या? मतलब आप कचरा बाहर है, घर के बाहर कचरा पड़ा है, क्या आप वो कचरे को सब ऐसा करके आप घर के अंदर लेते हो? नहीं। तो आप अपने माइंड में क्यों लेते हो? माइंड में नहीं लेना है किसी कचरे को अपने अंदर, इन चीज़ों पे ध्यान ही नहीं देनी है। बाहर जो भी नेगेटिविटी है ध्यान ही मत दो। इसलिए ज़्यादा जैसे, जैसे ज़्यादा मीडिया न्यूज़ कंज्यूम ही मत करो, because it is filled with negativity, gossip वगैरह करो ही मत, ठीक है। फिर आ रहा था कि दरवाज़ा बंद रखते हो और अपने घर का कचरा भी बाहर आप फेंकते हो, मतलब क्लीन करके आप घर का कचरा बाहर रखते हो ना, आप रोज़ झाड़ू लगाते हो तो आप घर का कचरा इकट्ठा करके बाहर रखते हो। उस तरह माइंड का अपना कचरा भी निकालना है थ्रू जो भी आप स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस करते हो उससे, और बाहर का कचरा अपने अंदर नहीं लेना है। ये हमको इंपॉर्टेंट चीज़ हमको ध्यान रखनी है हम सबको। Be strong, be strong. Karmic clearance अगर आपका है तो भाई स्ट्रॉन्ग रहना पड़ेगा, ठीक है। ये आपको स्माइल के साथ फेस करना है, रोते रोते नहीं, अब स्ट्रांग होना है, ठीक है, स्ट्रांग होके रहना है। कब तक रोते रहोगे यार, कब तक रोते रहेंगे हम लोग कि हम मेरे लाइफ में बहुत प्रॉब्लम, बहुत प्रॉब्लम। ठीक है, प्रॉब्लम है बट उसके सोल्यूशन भी निकालने हैं। जैसे मैंने अपने लाइफ को पूरा तरह से, मैं बुद्ध के ज्ञान में आ गया और मैं माइंडफुलनेस प्रैक्टिस करता हूँ, मेरा मेडिटेशन, विपश्यना, और उसमें भी ऐसे ऐसे मेरे को नॉलेज मिलता गया, तो मैं अभी स्टेबलाइज हो गया हूँ कि मेरे को ये प्रैक्टिस है, मेरी डेली प्रैक्टिस है और बुद्ध के ज्ञान में रहता हूँ। वैसे जो भी आप एक टीचर पहले ढूंढो, ठीक है, वो टीचर, वो चाहे भगवान कृष्ण हो, वो बुद्ध हो, वो कोई संत हो, साईं बाबा हो, जिनके भी आप ज्ञान में आओ, उनके टीचिंग को अपना बेस बना लो और वो जो बोलते हैं ना उसको बस अपना वो समझ लो कि बस मेरे टीचर ने ये बोला है ना तो मुझे ये फॉलो करना है। तो वो फिर जो आपके टीचर अगर कोई चैंटिंग बोलते हैं या प्रैक्टिसेस बोलते हैं या मेडिटेशन बोलते हैं, उसको करो, ठीक है, उस टीचर को फॉलो करो, ठीक है, उनके इंस्ट्रक्शंस पे चलो, ठीक है, वो हमको अपने अंदर रखना है, स्ट्रांग रहना है, ठीक है। अच्छा, Then physical mental suffering जो इतने सालों देखी, तो मुझे एक बहुत अच्छा, मैं बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगा इसमें, बट बहुत अच्छा था कि एनिमल्स को किल करना, मतलब मुझे एक्चुअल इमेजेस आ रही थी, वो एक, एक मतलब जो तरकश जो होता है ना कि पीछे स-, अ, तीर रहते हैं, एक ट्राइबल पर्सन के पीछे तीर उसने रखे हुए थे, और तीर एनिमल्स को किल करना, एनिमल्स को, इंसानों को स्लॉटर, ये मेरे को बहुत रीडिंग्स में ये चीज़, इससे बहुत कर्म जुड़ता है, पता है। ये हम हत्या किसी भी प्रकार की, तभी जो जैसे बुद्ध ने जो पांच चीज़ें मना किया, मैंने एक और भी वीडियो बनाया है, बुद्ध ने क्या पांच चीज़ें मना किया सबसे, और ये हर टीचर यही बोलते हैं, देखो जो भी एनलाइटन टीचर, किसी जीव की हत्या मत करो, नो किलिंग, ठीक है, किसी एक इंसान, एनिमल, इंसेक्ट, हत्या मत करो, क्रूअल्टी मत करो, क्योंकि उससे कर्म बनता है। तो बुद्ध यही बोलते हैं ना कि भैया मैं आपको रास्ता दिखा रहा हूँ, ठीक है, ये करोगे तो ये होगा। अब मैं टीचर हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ, अब आप पे है कि आप उसको, बुद्ध ने क्या बोला, मैं एक मार्गदाता हूँ, ये करोगे तो ये होगा, बाकी फिर आपकी चॉइस है आपको क्या करना है, ठीक है। तो वैसे ही है कि, कि इससे जो कर्म हम क्रिएट करते हैं ना, हमको नहीं पता आगे जाके कितने आगे के लाइफ टाइम में उसका रेपरकशन आता है। तो इनके काफ़ी कुछ जो आ रहा था इस पर्टिकुलर लाइफ टाइम से, जिसमें एज अ हंटर कितने एनिमल्स पे अत्याचार और भी लोगों पे भी suffering, mental suffering और एनिमल्स की mental suffering, मतलब एक एनिमल का भी अपने बच्चे से जो अलग होने का जो दुख रहता है, ठीक है, तो वो ऑल mental suffering. और एक बहुत ब्यूटीफुल एक लाइन आ रही थी, जो तीर एक एक तीर अब वापस आ रहा है, मतलब जो तीर बाहर भेजे थे ना, वो एक एक तीर इस लाइफ में वापस आ रहा है, ठीक है। और वो देखो सोल भी चूज करता है, अगर सोल स्ट्रांग रहता है ना, अगर उसके अंदर कैपेबिलिटी ज़्यादा रहती है, तो वो ट्राई करता है कि जो चीज़ दस लाइफ टाइम में देखनी थी वो ट्राई करता है मैं दो तीन लाइफ टाइम या एक लाइफ टाइम में देख के ख़त्म करूँ। टेंशन ही नहीं ना, दस लाइफ टाइम तक कोई चीज़ देखने के बजाय आप बोलोगे कि छोड़ो यार, एक ही लाइफ टाइम में एक ऑपरेशन करवा लेते, सर्जरी करवा लेते, राइट। सो सारे तीर वापस आ रहे हैं, ठीक है। तो ये आ रहा था निर्दयता जो उस लाइफ टाइम में थी, निर्दय निर्दयता इस लाइफ टाइम में क्या है, उसका कॉरेस्पॉन्डिंग वर्च्यू जो कल्टीवेट करना है आपको, कंपैशन, उस पर्सन को कंपैशन, मतलब निर्दयता बहुत किया, अब आपको सीखना क्या है। जब हम karmic clearance कर रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं हम सीखते हैं ना कोई एक चीज़, और what is that one thing she has to learn, compassion, ज़्यादा से ज़्यादा करुणा अपने अंदर जगाना, ठीक है।
फिर बहुत चीज़ें थी, मैं बहुत चीज़ें तो नहीं बता पाऊँगा, बट, अ, मेन मेन चीज़ें इसमें आ रहा, अ, मैं, आई अच्छा, एक लाइफ टाइम, अ, और उसी लाइफ टाइम में इन, इनके अंदर बदलाव भी आया और उन्होंने धर्म का रास्ता अपनाया। Towards the end of her life साधु की शरण, शा-, साधु की शरण में आना और ब्लेसिंग्स। अब देखो उसी लाइफ टाइम में जिन्होंने जो सब निर्दयता किया और उसी लाइफ टाइम में उन्होंने धर्म का रास्ते पे आ गए और एक साधु का इमेज बहुत क्लियर आ रहा था और वो साधु की ब्लेसिंग्स, तो रीडिंग में आ रहा था कि ये लाइफ में इससे भी बुरा हो सकता है, जो इस लाइफ टाइम में she was seeing lot of suffering, she is seeing lot of suffering, इससे भी बुरा हो सकता है। कर्म का चक्र चल रहा है, तकलीफ इस जन्म में देखकर ख़त्म करो। दैट मीन्स ये जो ब्लेसिंग आपको मिली है ना आपके उस मास्टर के ग्रेस से, उससे आपका एटलीस्ट थोड़ा बेटर है, ठीक है, वरना तो इससे भी बुरा हो सकता था। लोग धर्म के पथ पर आगे बढ़ो, लोगों को धर्म और सच्चाई के पथ पर लाना च-, चालू करो। कुछ भी ऐसा करो, लोगों को सच्चाई धर्म के पाथ पे लेके आओ। फास्टेस्ट पाथ ऑफ क्लियरेंस, मतलब अब अगर क्लियर करना है अपने कर्म, तो देखो एक तो है कि आप एक्सेप्टेंस से अपनी प्रॉब्लम्स देखोगे तो कर्म क्लियर होगा, लेकिन अगर आप कुछ ऐसा कर सको, कुछ सेवा कर सको, निश क्या बोलते हैं, निष्काम, उस-, आप कोई एक्सपेक्टेशन के बिना कोई कर सको, तो उससे फास्ट कर्म क्लियर होता है। तो इनके केस में इट वाज कमिंग कि धर्म के पथ पर अगर आप आ सको, लोगों को सच्चाई के पथ पे, देखो हम सब जो प्रैक्टिस करते हैं अपने, अपने, अ, अ, धर्म को फॉलो करते हैं, अपने लेवल पे हम फॉलो करते हैं, लेकिन हम लोगों को जब शेयर करते हैं तो उससे हमारा भी क्लियरेंस होता है, ठीक है। तो अगर वो कर सके तो क्लियरेंस और फास्ट होगा। कोई गलत काम, गलत धंधा भूल के भी मत करो जीवन में, चाहे खाने के वांदे हो जाएं, सच का साथ देना। बिकॉज जो ताकेशीज कैसल वाला आ रहा था कि एक गलती, मतलब इन, इनकी लाइफ में कैसा कि एक गलती एंड, अ, चौपट, यू नो द जो भी बेनिफिट भी होना था इस लाइफ से वो भी। तो क्या होता है, प्रलोभन होते हैं, ग्रीड होता है, ये सब चीज़ें आती है, तो उसमें फंसना नहीं है, कोई गलत धंधा, गलत इसमें नहीं जाना, ठीक है। ब्लेसिंग्स, आपके मास्टर्स की ब्लेसिंग्स आपके साथ है। सो, एक चीज़ हम सब जो karmic clearance देख रहे हैं इस लाइफ में, बहुत ध्यान रखो, आपके मास्टर्स की कितनी ब्लेसिंग्स है ना आपको नहीं पता, वरना आपकी बहुत दुर्गति भी हो सकती थी इस लाइफ टाइम में। तो वो भी अपना ध्यान रखना और अपने मास्टर्स के प्रति फेथ रखो। अपने टीचर ने जो आप, आपके जो भी टीचर, जो भी इनलाइटेंड मास्टर को आप, जिनमें आपकी श्रद्धा है, उनके पाथ को फॉलो करो, ठीक है। इट वाज कमिंग, स्लम्स में भी रहना उनको, मतलब फाइनेंशियल भी प्रॉब्लम्स वगैरह है, स्लम्स में रहना पड़ सकता था, भीख, भीख तक मांगनी पड़ सकती थी, आंखें फोड़ के, हाथ तोड़ के, जो होता है ना, मतलब बेसिकली मुझे जब उनका रीडिंग में first thing was coming this mutilation, मतलब यू नो दूसरों का जैसे आंखें फोड़ दिया वगैरह ना, निर्दयता। तो ऐसा आ रहा था कि मतलब कॉरेस्पॉन्डिंग मतलब इम्पैक्ट क्या हो सकता था कि इनका भी कोई आंखें फोड़ देता, आंखें फोड़ देता, हाथ पैर तोड़ के भीख होता है ना, जिनको भीख मांगने के लिए बिठा देते, स्लम्स में रहना, ये भी इनकी रियलिटी हो सकती है। बट बिकॉज ये धर्म के रस-, रास्ते पे आ गए, जब towards end of the life इन्होंने धर्म का पाथ चूज़ किया। धर्म का पाथ वो नहीं हिंदू मुस्लिम वाला, वो तो अलग है भाई, वो उसमें मत अटको। धर्म का पाथ मतलब सच, सच, सच्चाई से जीना, मतलब किसी को दुख नहीं पहुंचाना, किसी को, अ, हार्म नहीं करना, दुख नहीं पहुंचा, वो मैं धर्म की बात कर रहा हूँ। तो और एक मास्टर के अंडर में आ गए और धर्म के पाथ पे आ गए, तो वहाँ काफ़ी कुछ इजी हो गया। मतलब अभी ये लाइफ टाइम में एटलीस्ट उतना बुरा नहीं है। गुरु की कृपा ने बचाया है कि दान करो जो हो सके for faster clearance. Okay, and मतलब वो जो थी, जो जिनका मैंने रीडिंग किया, वो, अ, शी वाज लाइक बहुत ही मतलब well read and well qualified and all. तो मास्टर से बता रहे थे कि आप कितने भी टैलेंटेड हो, लेकिन जीवन जीने की कला जो आर्ट ऑफ लिविंग है, वो आपको बुक पढ़ने से नहीं आएगी, वो हमको सबको सीखनी पड़ेगी। तो ये सब हमारे लिए लेसन है। ये जो जीवन जीने की कला कि सब कुछ तकलीफ में रहते हुए, karmic clearance करवा करते हुए हम एक, अ, अच्छे से खुशी से जी सके, ये कोई बुक हमको नहीं सिखा सकती। हाँ, हेल्प कर सकती है। मैं बुक्स, मैं बिलीव करता हूँ कि बुक्स वगैरह हमको एक डेफिनेटली एक हेल्पफुल पर्सपेक्टिव देती है। जैसे मेरे लाइफ में द पावर ऑफ नाउ जैसी बुक आई, ठीक है, तो बट वो सिर्फ वही नहीं है, आपको उनको लाइफ में उतारना पड़ेगा। कोई भी हार्मफुल काम नहीं करना है। ठीक है, सब मैंने ऑलरेडी बोल दिया है। हाँ, अच्छा, एक उनका क्वेश्चन था, और मैं हमेशा एक क्वेश्चन आता है akashic records में, कुछ लो, लोग होते हैं उनको पूछना रहता है कि मेरे कौन है, अ, स्पिरिट गाइड्स और मास्टर्स कौन है। तो जनरली देखो akashic records में मास्टर्स नहीं बताते वो कौन है, बिकॉज वो इतने बेनेवलेंट रहते हैं, बेनेवलेंट मीन्स अच्छे रहते हैं, वो ये भी नहीं चाहते कि आप किसी पर्टिकुलर मास्टर पे डिपेंडेंट हो जाओ, ठीक है, वो ये भी नहीं चाहते। जनरली का, बहुत कम केसेस में आता है, बट इनके केस में इट वाज कमिंग कि मास्टर्स बोलते कौन है, कितने कितने आप जानना चाहते हो, हम सब यही हैं। बट फिर बोलते हैं अच्छा आपको एक मास्टर पूछने हैं, तो उन जो आ रहा था वो वर्ड आ रहा था साईं बाबा, और फिर आ रहा था सिर्फ मेरे को तीन वर्ड्स आ रहे थे, श्रद्धा आणी सबरी। तो आणी वर्ड तो मुझे सरप्राइज हुआ, मैं कैसे ये लिख रहा हूँ, बिकॉज आणी मैं महाराष्ट्र महाराष्ट्रियन मुझे नहीं आती, मेरी वाइफ महाराष्ट्रियन है, राइट। बट ये खेद की बात है कि मैं पंद्रह साल शादी के हो गए फिर भी मुझे मराठी नहीं सीख पाया हूँ मैं। अब मेरे को पता है ऐसे वर्ड्स, बट मैं बोलने का इतना मेरे को फ्लुएंट नहीं है, मैं समझ लेता हूँ कई चीज़ें, बट आणी वर्ड तो मेरे को सरप्राइज हो गया, श्रद्धा आणी सबूरी। और ये आ रहा था सबसे ज़्यादा इस लाइफ इस लाइफ में इनकी ज़रूरत है, गाइड कर रहे हैं साईं बाबा साथ हैं इनके लिए। अच्छा देन अब जब साईं बाबा, तो इसलिए मास्टर जनरली रिवील नहीं करते बिकॉज उनको ऐसा लगता, लगता है कि फिर आप फिर बहुत फोकस हो जाता है, फिर आप उनको प्लीज़ करने के चक्कर में जाते हो कि भाई, तो मास्टर्स फिर आपको लगेगा कि अरे मैं साईं बाबा के दर्शन करने जाती हूँ, ठीक है, बट ये आ रहा था इनके लिए अगर कुछ करना है तो कहीं मत जाओ, मतलब साईं बाबा के लिए अगर कुछ करना है तो कहीं जाओ मत, श्रद्धा सबरी रखो, इनसे ये प्रसन्न होंगे। मतलब इनको प्रसन्न करना है ना आपको कि ये आपको हेल्प कर रहे हैं, तो सिर्फ श्रद्धा और सबरी रखो। तो फ्रेंड्स हम सब देखो, मैं तो खुद मैं साईं बाबा में ऐसा कुछ नहीं है, इतना मैं कनेक्टेड नहीं हूँ साईं बाबा, साईं बाबा से। और एक्चुअली क्या हुआ, ये करने के बाद 5 मिनट तक मैं रोया हूँ, मुझे इतना रोना आया है, मतलब बिकॉज कहीं ना कहीं वो, वो जो मेरे को आया ना sense that I was getting is कि वो मेरे लाइफ के लिए भी है लेसन, क्योंकि जो पेन मैंने अपने लाइफ में देखा है तो मेरे को भी मतलब ऐसा लग रहा था Sai Baba was present and वो मुझे भी बोल रहे हैं कि श्रद्धा और सबरी रखो, ठीक है। तो मैं तो अभी जैसे ल-, अब, अब आपको वीडियोस बना रहा हूँ, मैं स्माइल कर रहा हूँ, लेकिन मेरे लाइफ का पेन मैं ही जानता हूँ, ठीक है। तो मुझे सेम मतलब it was like and that's why मेरे, मैं इनसे इनकी रीडिंग से बहुत रिलेट कर पा रहा था बिकॉज काफ़ी कुछ सिमिलैरिटी मेरे को लग रही थी इनकी लाइफ से, ठीक है। तो मैं 5 मिनट्स तक I was like crying because मुझे ऐसा लग रहा था his presence was there and शायद मेरी उस क्राइंग से मेरी खुद की काफ़ी क्लियरिंग हुई, ठीक है। So important message here is that जो आपके मास्टर जिनमें भी आप बिलीव करते हो ना, जिनमें भी आपका फेथ है, अगर बुद्ध में फेथ है ना, तो बुद्ध की, बुद्ध ने तो कभी बोला भी नहीं, बुद्ध ने बोला मेरी वर्शिप मत करना, मैंने जो बोला है वो करो। बुद्ध को अगर बुद्ध रिप्रेजेंट्स अवेयरनेस, तो अवेयरनेस में रहो, ठीक है। वैसे ही जो आपके मास्टर जैसे साईं बाबा, तो साईं बाबा ने जो बोला है ना, जो शिक्षा दी है ना, उसको फॉलो करोगे ना, वो हमारे, हमारे उन मास्टर की सबसे बड़ी, अ, kind of offering will be, ठीक है। कई लोग ना वो आउटर फॉर्म्स में अटक जाते हैं, अ, मूर्ति पूजा और इन सब चीज़ों में। मैंने एक और वीडियो भी बनाया मूर्ति पूजा में, करो मूर्ति पूजा, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप करो, लेकिन जो आपके मास्टर ने सिखाया है ना, इसलिए मैं एक चीज़ बोलता हूँ कि आपके मास्टर ने जो बोला है या जो सिखाया है उस पे जाओ, बाहर की चीज़ों में मत घट-, भट-, भटको। बाहर की चीज़ों में भटकाने वाले बहुत लोग हैं। भगवत गीता, आप भगवान कृष्ण में बिलीव करते हो, भगवत गीता आपने पढ़ी है कि नहीं? आज से स्टार्ट करो, रोज का एक श्लोक पढ़ना। आप बुद्ध के टीचिंग में बिलीव करते, करते हो, आज से स्टार्ट करो, धम्मपद का एक वर्स पढ़ना स्टार्ट करो, ठीक है। वो हमको करना, और उन्होंने जो हमको पाथ दिया है ना वो फॉलो करो, वो उनकी सबसे बड़ी काइंड ऑफ हम उनकी सर्विस कर सकते हैं। चलो फिर आया कंपैशन पे, जस्ट आ रहा था कि ठीक है, हाँ, फिर सोल पर्पस तो बस यही आ रहा था, कर्मों का क्लियरेंस। एंड उसमें देखो मास्टर्स इतना प्रैक्टिकल वे में बताते हैं ना कि कपड़ों का मैल निकल रहा है, मैले कपड़े कभी पह-, कभी पहनते हो क्या? मतलब मास्टर्स पूछ रहे हैं मैले कपड़े, ठीक है, आज एक बच्चा है, ठीक है, आपके घर में आपका बेटा बेटी अ, खेलने के लिए एक दो दिन तीन दिन तक कोई कपड़े पहनेंगे, फिर वो मैले हो जाते हैं खेलते खेलते, फिर आप डालोगे ना वॉशिंग मशीन में, आप वॉशिंग मशीन में उस कपड़े को डालोगे ना, या आप आपके बच्चे को वही पहनने दोगे। तो मास्टर्स ये बोल रहे हैं एक तरह से कि आप हमारे बच्चे हो, हम कभी ना कभी तो आपके कपड़ों को <laughs> वॉशिंग मशीन में डालेंगे ना, ताकि वो कप-, कपड़े स-, वो हो जाए। तो ये आ रहा था, कितना भी खेल लो वॉशिंग मशीन में तो कपड़े जाने ही हैं, ये वॉशिंग मशीन लाइफ है, धुलाई होने दो, निखर के निकलोगे। अब भाई ये सब चीज़ें मैं कभी सोच भी नहीं सकता था, ये एनालॉजीज किस तरह से, ये एनालॉजीज मेरे माइंड से तो नहीं है, ठीक है। मतलब वॉशिंग मशीन में कभी ना कभी तो जाना है ना, तो ऐसे सोचो ये जो karmic clearance life है ना, ये एक वॉशिंग मशीन में कपड़े गए हैं, तो भैया ये लाइफ में अच्छे से पूरी धुलाई होने दो, पूरी तरह से कपड़े एकदम निखर के निकलने दो। एड्स में दिखाते ना एकदम वाइट चकाचक, ठीक है, सो होने दो इस प्रोसेस को। हाँ, बस लास्ट में ये आ रहा था कि ये बस ध्यान रखो कि फ्रेश कर्म मत क्रिएट करना बाय रेजिस्टिंग, जो आपके लाइफ के कर्म अभी क्लियर हो रहे हैं उस पर रेजिस्ट नहीं करना, और दुखी होके आप फ्रेश कर्म मत क्रिएट करना, ये सबसे इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो ये रीडिंग थी। आई होप अगर आपके लाइफ में किसी भी तरह का physical mental suffering आप गुजर रहे हो और कंसिस्टेंट एक पैटर्न देख रहे हो, ठीक है, karmic clearance है, तो कहीं ना कहीं मे बी अगर आपको इन, अ, इस वीडियो के कुछ, अ, कुछ पॉइंट्स आपको क्लिक हुए हों आपकी लाइफ में आप इम्प्लीमेंट कर सको, तो प्लीज़ करना। अ, ये वीडियो से आई हो आपको इंस्पिरेशन मिली हो कि अपने लाइफ को कैसे अलाइन करना है बेटर इस karmic clearance life. देखो लाइफ तो झेलनी है, ठीक है, झेलनी है, देखनी है, बट उसमें किस तरह से खुश रहना है वो हमारी चॉइस है। तो ये आई होप ये वीडियो आपको यूज़फुल रहा हो। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमो बुद्धाय।